एपिसोड के स्टार्ट में वांग लिंग को ट्रीटमेंट के लिए ले जाया जा रहा होता है। सुन्डरोंग भी आगे जाने लगती है। लेकिन तभी टांग आके कहता है। क्या पहचाना मुझे। मैं टांग। हम एक ही क्रैम स्कूल में जाते थे। और हमें चेर्मन हूँ, Faction 59 Student Union का सुन्डरोंग इसे गुस्से में मुक्का मारती है। लेकिन लड़की इसे रोक देती है। टांग कहता है। ये सेक्रेटरी है, Student Union की। ये शाब भी है। गवावावी ने रोक नहीं आ रहा होता है। लेकिन Faction 59 के Students इसे रोक देती है। सुन्डरोंग कहती है, के तुम्हें पता है, मैं Faction 60 में क्यों गई। क्योंकि Faction 59 में तुम्हारी जैसे लोग है। और तभी वांग लिंग में कोई अटेक कर देता है और आग लगा देता है। लेकिन Zia इसे रोक देती है, और इने वांग लिंग को Medical Room ले जाने को कहती है। सुन्डरों गुस्से में अपने स्वार्ड निकालके टांग पे अटेक कर देती है। लेकिन Mr. Wang इसे रोक देते हैं, और दोने स्कूल के टीचर सब मामला शान्त कर देते हैं। जिया कहती है, चलो जीम में चलते हैं, कॉंपटिशन के बारे में डिसकस करने है। और उपर वही बंदा होता है, इनकी टीम का फिफ्ट मेंबर, और इसी ने वांग लिंग पे आग लगाई होती है। अब मेडिकल रूम दिखाया जाता है, जहाँ वांग लिंग को लाया गया है, लेकिन वांग लिंग यहाँ पर होता ही नहीं है। वांग लिंग का अमुलेट अब और भी जादा बेकार हलत में होता है, और तूटने ही वाला होता है। अब ये अपने डैड को कॉल करके बोलता है कि एमुलेट तूटने वाला है और उन्हें फैक्शन 59 बुला लेता है न्यू एमुलेट लेके क्योंकि अगर ये तूट गिया तो ये पूरा वर्ल्ड डिस्ट्रॉई हो जाएगा नेक्सीन में जीये इन सब को जिम दिखाती है जो की काफी बड़ा होता है और ये देखके हैरान होते है अब ये कॉम्पटिशन के बारे में समझाती है और कहती है ये एक 515 कॉम्पटिशन होगा फील्ड में 5 ओल्डर्स है जिनके नाम है मैटल, वुड, फायर और अर्थ ओल टेस्ट तुम्हारे स्कूल में होने वाला था लेकिन उसा अटैक होने की वज़े से अब ये फैक्शन 59 में हो रहा है और दूसरी तरफ वांगलिंग रास्ता भूल चुका होता है तब ही इसकी स्वर्ड स्पिरिट बोलता है कि मास्टर मुझे एक्जिट मिल गई अब यहा सबी साइड अट जाते है फिर ये गायव होके सुन्डरों के बगल में आ जाता है ग्वावाव कहता है ये काफी फास्ट है ये सुन्डरों को कहता है अगर तुम मेरा फ्लार ले लोगी तो मैं इस चेर्मेन और उसकी टीम को हराने में तुम्हारी मदद करूँगा जीय कहत होने आता है लेकिन ये इसे दूर फेक देता है मार के और सुन्डरों को फ्लार लेने को कहता है चैन्चाओ फिर उठके खड़ा होता है और ये फिर से बुरी तरीके से इसे मार के नीचे फेक देता है लेकिन चैन्चाओ को उसके फादर की बात याद आती है कि चैन फैमली जहां भी अन्याय देखती है वो से रोकती है और ये बूफैंग पर फिर अटेक कर देता है लेकिन इस बार बूफैंग इसका हाथ ही डिस्ट्रोई कर देता है पूरा और इसे पीछे फिक देता है लेकिन वांग लिंग से पकड़ देता है और इसका हाथ भी हील कर देता है मि से डिरेक्शन में और जब यह कल्टिवेटर के पॉजिटेव स्पिरिच्वल फोर्स से टक राती है तो एक बहुत बड़ी स्पिरिच्वल पर पर दिखाने लगा दो और किया चाज हैं और प्रिक्शन के लीडर भी यहां पर अंदर आ चुकी होती है नेक्सीन में मस्टर्जुओ को दिखाया जाता है जो कुछ सोच रहे होते हैं और कहते हैं मैं समझ गिया हम Faction 59 जा रहे हैं अभी नेक्सीन में Faction 59 दिखाया जाता है यहाँ पे वांगलिंग इनके साथ नहीं जाता और नोडल्स देने चले जाता है और Faction 59 की लेडरे इसका पीछा कर रही होती है लेकिन इसके पीछे बूफेंग आ जाता है और कहता है मिस तुम यहाँ पर क्या कर रही हो यह कहती है मैं डूडी पर उन ट्रेनिंग ग्राउंड क्लीन करने की बूफेंग कहता है नाटक बंद करो मुझे पता है तुम Faction 59 के शुड़न नहीं हो और कहता है कि तुम मेरी गल्फरंड बनोगी और जो भी तुम प्लाइन कर रही हो मैं तुम्हारी हल्प करूँग उसमें लेकिन इसको रिजक्ट करके यहाँ से चली जाती है और कहती है मैं किसी यंग को डेट करना चाहूंगी बूफेंग कहता है यंग बनने का नाटक मत करो ओल्ड लेडी ये सुनके ये इसके मुँपे जोरदार मुक्का मारती है और बूफेंग ये देखके काफी एकसाइटेड हो जाता है और इसके अटेक करने जा रहा होता है ये कहती है क्या मुझे इस चीज़ से इंप्रेस होना चाहिए इतनी जी नेगटिव एनरजी तो मेरे ड्रैवर भी यूज़ कर सकता है और इसकी नेगटिव एनरजी को खतम कर देती है ये देखके बूफें जोर से चिल लाता है दोसी तरफ वांगलिंग अपने नूरस लेके आ रहा होता है तब ये शैड़ फैक्शन के लीडर को देखता है जिसने बूफेंग को बांध रखा होता है और इसकी हालत बहुत ही बुरी होती है शेट अफेक्शन के लेटर वांग लिंग को देखती है आप और वांग लिंग इसे ये स्माइल करती है और वांग लिंग के हाथ से इसके नोडल शूड जाते हैं और इसी के साथ ये अपिजोड यहीं पर एंड हो जाता है